हमें यहाँ समीकरणों के निकाय यानी सिस्टम ऑफ इक्वेशंस y बराबर x जमा एक और x का वर्ग जमा y का वर्ग बराबर 25 के हल निकालने हैं। तो चलिए पहले देखते हैं कि हम यहाँ क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए मैं इन दोनों समीकरणों का आलेख बनाता हूं। तो ये हमारा y अक्ष है और ये x अक्ष है। यहाँ x का वर्ग जमा y का वर्ग बराबर 25 एक ऐसा वृत्त होगा जिसका केंद्र शून्य और त्रिज्या 5 होगी। इस प्रश्न को हल करने के लिए आपको यह पता होना जरूरी नहीं है, लेकिन इससे आपको इसे समझने में मदद मिलेगी। तो मान लीजिए कि ये 5 है, ये 5 है, ये ऋणात्मक 5 है और ये भी ऋणात्मक 5 है। इस समीकरण को हम इन बिंदुओं के समुच्चय मतलब सेट से दर्शा सकते हैं, या यूं कहें कि ये बिंदु इस समीकरण को दर्शाते हैं। मैं इसे एक संपूर्ण वृत्त की तरह बनाने की कोशिश कर रहा हूं। अब y बराबर x जमा एक ढाल यानी स्लोप एक वाली रेखा है जिसका y अंतःखंड एक है। तो ये एक दो तीन चार है। Y अंतःखंड यहां होगा और इसकी ढाल एक है, इसलिए ये कुछ इस तरह दिखेगा। अब अगर हम इसके हल निकालना चाहते हैं तो हमें यहां ऐसे बिंदु चाहिए जो इन दोनों समीकरणों को संतुष्ट करें। यहां जो बिंदु इन दोनों को संतुष्ट करेंगे, ये बिंदु वो होंगे जो इन दोनों पर है। वो बिंदु ये होगा, हम इसे हरे रंग से दर्शाते हैं। तो वो बिंदु ये होगा और ये होगा। हम इसे कैसे हल कर सकते हैं? इसे करने का सबसे आसान तरीका ये है कि हम एक व्यवरोध यानी कांस्टेंट को दूसरे व्यवरोध में प्रतिस्थापित कर दें। अब क्योंकि y का मान पहले से दिया हुआ है, इसलिए हम इस नीले रंग वाले समीकरण में y का मान x जमा एक रख सकते हैं। तो अब हम इस x के वर्ग जमा y के वर्ग बराबर 25 को इस तरह लिख सकते हैं। X का वर्ग जमा, यहां y लिखने के बजाय हम y की जगह x जमा एक लिखेंगे, इसलिए यहां x का वर्ग जमा x जमा एक के पूरे का वर्ग बराबर 25 होना चाहिए। अब हम इसे x के मान के लिए हल कर सकते हैं। तो अब हमारे पास x का वर्ग जमा, अब इसका वर्ग करने पर हमें x का वर्ग जमा 2x जमा एक मिलेगा, फिर ये बराबर 25 है। तो हमारे पास 2x का वर्ग जमा 2x जमा एक बराबर 25 है। हम यहाँ द्विघात सूत्र यानी क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का उपयोग करके इसे निकाल सकते हैं, लेकिन पहले हमें इसे शून्य के बराबर करना पड़ेगा और उसके बाद हम द्विघात सूत्र का उपयोग करेंगे। तो आइए दोनों पक्षों से 25 घटाते हैं।
ऐसा करने पर हमें 2x का वर्ग जमा 2x घटा 24 बराबर शून्य मिलेगा। अब इसको थोड़ा सरल बनाने के लिए दोनों पक्षों को दो से विभाजित करते हैं। तो अब ये x का वर्ग जमा x घटा 12 बराबर शून्य है। हमें यहाँ द्विघात सूत्र का उपयोग करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसे गुणन खंडन द्वारा हल कर सकते हैं। ऐसी दो संख्याएँ क्या होंगी जिनको गुणा करने पर ऋणात्मक 12 मिले और उन्हें जोड़ने पर धनात्मक एक मिले? वे दो संख्याएँ धनात्मक चार और ऋणात्मक तीन होंगी। तो अब हमारे पास x जमा चार गुणा x घटा तीन बराबर शून्य है। आइए अब x का मान निकालते हैं। इसको सरल करने पर x बराबर ऋणात्मक चार हो सकता है या x बराबर धनात्मक तीन हो सकता है। इसलिए ठीक यहाँ पर x बराबर ऋणात्मक चार होगा और ठीक यहाँ पर x बराबर तीन होगा। तो अब लगभग हमने इस प्रश्न को हल कर लिया है और हमें केवल इसके संगत y के मान निकालने हैं। इसके लिए हम यहाँ इस समीकरण को लेते हैं। Y बराबर x जमा एक, इस स्थिति में जब x बराबर ऋणात्मक चार है तो यहाँ y ऋणात्मक चार जमा एक मतलब ऋणात्मक तीन होगा। इसलिए ये बिंदु ऋणात्मक चार कॉमा ऋणात्मक तीन है। इसी तरह अगर यहाँ x बराबर तीन है तो y बराबर चार होगा। इसलिए ये बिंदु तीन कॉमा चार है। ये दोनों इन समीकरणों के निकाय के हल हैं।